WhatsApp course के इस वीडियो में आज हम सीखेंगे कि ये WhatsApp bulk messaging sender tools क्या होते हैं, क्या इनका काम है, किस तरीके से ये काम करते हैं, क्या इनको use करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, कौन-कौन से मार्केट में प्रोवाइडर्स हैं। पूरी डिटेल्ड वीडियो है ये बल्क मैसेजिंग टूल्स के ऊपर WhatsApp के। तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा, हो सकता है आपके आपके बिजनेस के लिए बहुत काम आए। साथ के साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि WhatsApp जैसे इस कोर्स का एक भी वीडियो आपसे मिस ना हो और आप WhatsApp marketing automation अच्छे से सीख पाएं। बट साथ के साथ आगे आने वाले इंपॉर्टेंट कोर्सेज भी आपसे मिस ना हो। एक इंपॉर्टेंट अपडेट दोस्तों, अगर आप live practical hybrid advance digital marketing course with artificial intelligence and prompt engineering सीखना चाहते हैं तो आप हमारे दिए हुए नंबरों पे WhatsApp या Call कर सकते हैं। साथ के साथ आप अपने बिजनेस को अगर डिजिटल लेकर जाना चाहते हैं, उसके लिए आप हमारी प्रोफेशनल Digital Marketing Services लेना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप हमारे दिए हुए नंबरों पे Call कर सकते हैं, WhatsApp कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में भी मैं इंक्वायरी फॉर्म और नंबर्स दे दूंगा, आप ये कंटेंट, ये वीडियो देखने के बाद हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं।
गाइस, पिछले वीडियो में मैंने WhatsApp Bulk Message Senders के बारे में बात किया था, जो थर्ड पार्टी टूल्स होते हैं और WhatsApp की साइट से या फिर मेटा की साइट से उन्हें कोई अप्रूवल नहीं होता, बट स्टिल वो bulk message sending services provide करा रहे होते हैं, राइट। तो मैंने ये भी कहा था कि इस इन टूल्स के बारे में हम दोबारा से कोई चर्चा नहीं करेंगे, कोई डिस्कशन नहीं करेंगे, सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी थी। बट स्टिल मैं एक वीडियो और इसके ऊपर ऐड कर रहा हूँ सो that कि आपको पता चल सके इनके कॉन्स तो मैंने मेंशन किए थे वहां पे, बट आपको कुछ प्रोज भी होते हैं इन टूल्स के, वो आपको आइडिया लग पाए सो that कि आपकी जो WhatsApp marketing की नॉलेज है वो ओवरऑल ए टू जेड हो पाए, ठीक है। अब स्टिल कुछ जो लोग हैं, कुछ नहीं काफी बड़ा नंबर है जो इस टाइप के टूल्स को use करते हैं, क्योंकि उनसे उनका काम चल रहा है तो उनको एपीआई की तरफ जाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती, राइट। तो ये आपको फ़ायदे पता होने चाहिए सो that कि आपको भी आइडिया लग सके। एंड अगर आप भी सोच रहे हैं इस टाइप के टूल्स को use करने का तो आपको भी पता लग सके कि क्या कॉन्स है, क्या प्रोज है, एंड use करना ना करना वो टोटली आपके ऊपर है, ठीक है। एंड हमारी साइड से तो मैं बिल्कुल भी इसे प्रमोट नहीं करता, क्योंकि WhatsApp जिस टूल को हम use कर रहे हैं, प्लेटफॉर्म को use कर रहे हैं, वो इसे जो है अथॉरिटी नहीं देता, बिल्कुल भी इसको प्रोहिबिटेड कर रखा है पूरा, ठीक है। तो हम भी बेसिकली सपोर्ट नहीं करते, बट स्टिल आपके नॉलेज के लिए आपको बताना बहुत ज़रूरी है ये सारी चीज़ें। नाउ सबसे पहले मैंने कॉन्स तो ऑलरेडी आपको बता दिए थे, बट प्रोज यहाँ पे मैंने कुछ आपको जो नहीं बताए थे। प्रोज क्या है इन टूल्स के, ठीक है। तो सो यहाँ पे प्रोज में अगर सबसे पहली बात की जाए तो वो है very affordable costing. Yes guys, अब अगर हम कंपेयर करें WhatsApp एपीआई की, तो एपीआई आपको पता है कि किस रेट पे आपको कॉस्टिंग पड़ती है, वहाँ पे आपको पर मैसेज का पैसा देना पड़ता है, वहाँ पे आपको 40, 50, 70, 80 पैसा तक देना पड़ सकता है एक मैसेज का, ठीक है। वो डिपेंड करता है कि आपने अपने यूजर को मैसेज भेजा है या आपके यूजर ने आपको मैसेज भेजा है, उस आइडियोलॉजी पे वो फिर आपका जो है चार्जेस लगते हैं, ठीक है। और जैसा कि मैंने बताया 40, 50, 70, 80 पैसा तक आपका पर मैसेज का लग सकता है। But on the other hand यहाँ पे आपको 700, 800, 1000 रुपए महीने में अनलिमिटेड मैसेजेस का ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। तो ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा ज़मीन आसमान का फ़र्क हो जाता है प्राइसिंग के अंदर में। एंड जो सेकंड है, सेकंड ऑप्शन जो है easy to use and access. हालांकि जैसा कि मैंने कहा था B S Ps, business solution providers like Wati हो गया या फिर इंटरैक्ट हो गया, ए आई सेंसी हो गया, वो काफ़ी अच्छा यूज़र इंटरफेस आपको बना के देते हैं, यूज़र इंटरफेस डैशबोर्ड आपको बना के देते हैं जिसमें सारी चीज़ें ग्राफिकली प्रोवाइडेड रहती है, सारे टूल्स उनके रहते हैं जो आपको अच्छा खासा डेटा आपको दिखाते हैं, सारे एनालिटिक्स रहते हैं। बट स्टिल अगर आप एक लेमैन है तो आपको यूज़ करना थोड़ा सा वो मुश्किल हो जाएगा compare to these easy tools जहाँ पे आपको दो तीन ऑप्शन ही गिन चुन के मिलते हैं, ठीक है। गिन गिन चुन के दो तीन ऑप्शन से मेरा मतलब है आपको सिर्फ नंबर ऐड करने का ऑप्शन मिलेगा जहाँ पे आप अ, मतलब जिस जिस नंबर को मैसेज करना चाहते हैं, ठीक है। उसके अलावा आपको एक मैसेज लिखने का ऑप्शन मिलेगा एंड सेंड, ठीक है। ज्यादा कुछ इसमें मिलता नहीं है। इसके अलावा दो तीन एक्स्ट्रा ऑप्शंस मतलब मार्केट के डिफरेंट डिफरेंट टूल्स आपको प्रोवाइड कराते हैं, जैसे कि multiple numbers, phone numbers add करने का, जिनसे आप एसएमएस भेजते हैं, not SMS, sorry for that, जहां पे भी मैं एसएमएस कर मेंशन, मेंशन कर रहा हूं वहां पे आप मैसेज समझ लीजिएगा, राइट। उसके अलावा दो मैसेजेस के बीच में आप कितना टाइम इंटरवल रखना चाहते हैं वो एक आपको एक्स्ट्रा ऑप्शन मिल जाता है। इसके अलावा कुछ खास आपको ऑप्शन मिलते नहीं है, इसलिए काफ़ी ईजी और सिंपल सा एकदम ऑप्शन आपको मिल जाता है, तो काफ़ी ईजी हो जाता है तो कई लोगों के लिए। और जो यूजर्स इन्हें यूज़ करते हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा लेमैन होते हैं, बहुत स्मॉल बिजनेस ओनर होते हैं, माइक्रो, अ, बिजनेस ओनर होते हैं, तो उनको इसी तरीके की जो है टूल्स समझ में आते हैं, ठीक है। वो बड़े टूल्स उनको थोड़ा सा बहुत ज़्यादा भारी लगते हैं और ऑब्वियसली कॉस्टली तो है ही। और ये बेसिकली मैं बात कर रहा हूँ इंडियन इकोसिस्टम की, राइट। इंडियन इकोसिस्टम में आप माइक्रो बिजनेस ओनर्स को आप जानते हैं किस लेवल का उनका अंडरस्टैंडिंग या किस लेवल, लेवल की नॉलेज होती है, राइट, उनकी। नाउ जो थर्ड पॉइंट है, you can send any message. अब यहाँ पे क्या होता है कि WhatsApp एपीआई में हमें किसी भी यूजर को अगर भेजना है, नया मैसेज भेजना है, अगर हम लेट से कोई नया यूजर है, ठीक है, हम दस हजार नए नंबर्स ऐड कर रहे हैं, अब उन्हें हमें मैसेज भेजना है तो हमें एक टेम्पलेट जो है वो पहले अप्रूव कराना पड़ेगा WhatsApp या फिर, अ, मेटा की तरफ से, राइट। वो जब अप्रूव होगा तब वो टेम्पलेट हम उसको भेज पाएंगे, उसके अलावा कोई नए अपनी साइड से कस्टमाइज मैसेज नहीं भेज पाएंगे, वो टेम्पलेट ही आप भेज पाएंगे सारे अपने यूजर्स को। उसमें दो तीन चीजें आप एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं, जैसे कि उनका नाम आप सारा डायनामिक रख सकते हैं, उसके अलावा उनका कोई दूसरी कोई पर्सनल डिटेल है वो डायनामिक रख सकते हैं, बट जो मेन टेम्पलेट होगा उसके अलावा आप एक्स्ट्रा कुछ या अपने हिसाब से कुछ कस्टमाइजेशन उसमें नहीं कर सकते इंडिविजुअल कस्टमर के हिसाब से या इंडिविजुअल, अ, कॉन्टैक्ट के हिसाब से।
जब उनकी साइड से उनका रिप्लाई आएगा, ठीक है, एंगेजमेंट आएगी, तब जाके आप उनसे जो है कस्टमाइज मैसेजेस भेज सकते हैं। इस तरीके से आपको ये WhatsApp एपीआई में ऑप्शन मिलता है। But on the other hand यहाँ पे आपको कोई लिमिटेशन नहीं है, कोई आपको पाबंदी नहीं है, आप कुछ भी मैसेज यहाँ पे भेज सकते हैं अपने यूजर को, क्योंकि ये सिंपली एक इंडिविजुअल पर्सन के तौर पर ये जो आपके मैसेजेस भेजे जा रहे हैं, ठीक है। टूल्स बेसिकली जो ये आप ये टूल सात आठ सौ रुपए वाले टूल यूज करते हैं, वो बेसिकली इस चीज को ऑटोमेट कर रहे होते हैं, ठीक है। ऑटोमेट मतलब आपका जो है इंटरेक्शन उसमें आपकी मेहनत को कम करके रख देते हैं, आपको उसमें सारी चीजें सेटअप करके रख देनी पड़ती है। नंबर आपने डाल दिया, टाइम इंटरवल आपने डाल दिया, मैसेज आपने डाल दिया, अब आप जाके सो जाइए, वो सिर्फ उसी टाइम इंटरवल में वो ट्रिगर होगा और एक नंबर को उठा के वो सेम मैसेज भेज देगा। बस इतना काम करते हैं ये टूल, ठीक है। तो यहाँ पे ज्यादा कुछ होता नहीं है, इसलिए आपको एक ये ऑप्शन एक प्रोज या फिर फायदे के तौर पर देखने को आपको मिल जाता है, जो कि आपको WhatsApp एपीआई में नहीं मिलता, ठीक है। वहां पे आपको टेम्पलेट अप्रूवल कराना पड़ता है किसी भी नए यूजर को मैसेज भेजने के लिए, देन वो जो अप्रूव टेम्पलेट है आप वही भेज सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा you can white label and sell it. Yes guys, ये जो टूल्स होते हैं जैसा कि मैंने कहा बहुत ही सिंपल होते हैं, ज्यादा कुछ होता नहीं है इसमें। तो आप इन टूल्स के स्क्रिप्ट्स को खरीद सकते हैं, आप इनमें अपना लोगो लगा के, आप अपनी इसमें कंडीशंस लगा के इवन सेल कर सकते हैं, ठीक है। कई लोग इसको व्हाइट लेबल करते हैं इन टूल्स को मार्केट से खरीद के, आप चाहे तो कहीं से स्क्रिप्ट खरीद ले, खरीद सकते हैं, उसमें अपनी लोगो लगा देंगे, उसमें अपना प्राइसिंग सिस्टम लगा देंगे, इसके अलावा कुछ कंडीशंस आप अप्लाई कर सकते हैं अपने और उसे सेल आउट कर सकते हैं। अगर आपके पास ट्रैफिक है तो ये चीज़ भी की जा सकती है। हालांकि ये WhatsApp Marketing के तौर पे या WhatsApp Marketing की साइड से कोई बेनिफिशियल चीज़ नहीं हुई, बट स्टिल मैंने मेंशन किया क्योंकि बहुत बड़ा यूज़र है इस टाइप के यूज टूल्स का, एंड जो इस टाइप के टूल्स सेल करते हैं उनकी भी अच्छी खासी अर्निंग होती है इस चीज़ से, तो इसलिए मैंने इसे प्रोज के तौर पे यहाँ पे मेंशन किया है, राइट। तो ये थे कुछ प्रोज जो हमारे WhatsApp Bulk Message Senders के होते हैं। इसके अलावा मैंने कॉन्स तो आपको ऑलरेडी बता रखे हैं, बट स्टिल यहाँ पे एक बार और मेंशन कर देता हूँ मैं जो कॉन्स हमने पिछली वीडियोस में जाने थे, जैसे कि नॉर्मल स्क्रिप्ट बेस्ड टूल होते हैं, ये ज़्यादा कुछ इनमें होता नहीं है, ठीक है। ये स्क्रिप्ट आप कहीं से भी खरीद सकते हैं, आपको कई जगह पे इंटरनेट पे मिल, मिल जाएंगे बेच, बेचने वाले लोग। इसके अलावा आप चाहे तो अपने डेवलपर अगर आपके पास है उस चीज़ का एक्सेस है तो आप उनसे भी डेवलप करा सकते हैं, ठीक है। बेसिकली आप अपने इंटरनल यूजेज के लिए भी इस टाइप के टूल्स को डेवलप करा सकते हैं। इसके अलावा यूजेज जो यूजेस WhatsApp वेब टेक्नोलॉजी, ठीक है, तो ये जो है पूरी WhatsApp वेब टेक्नोलॉजी को यूज़ करता है, और WhatsApp वेब टेक्नोलॉजी को use करके बल्क मैसेजिंग करना या इस टाइप की मैसेजिंग करना इज टोटली प्रोहिबिटेड WhatsApp की साइड से या फिर मेटा की साइड से। बट स्टिल आप अगर सावधानी के साथ करते हैं तो कुछ दिन तक आप इसे चला पाएंगे और ठीक ठाक आपको जो है रिजल्ट्स मिल जाते हैं, ठीक है। बट जैसा कि मैंने कहा WhatsApp इसको बिल्कुल भी अलाउ नहीं करता। अगर वो आपको पकड़ पाता है ऐसी चीज़ करते हुए तो वो आपका नंबर जो है टोटली ब्लॉक कर देगा और उस पर आप फिर कभी WhatsApp use नहीं कर पाएंगे। थर्ड है not authorised from Meta and WhatsApp. So ये इस टाइप के जो टूल होते हैं वो बिल्कुल भी मेटा और WhatsApp की साइड से बिल्कुल भी ऑथराइज नहीं होते, उनकी साइड से कोई भी परमिशन नहीं होती ऐसी चीज़ें ऑपरेट करने की, ठीक, राइट। बट स्टिल ये मार्केट के अंदर है और चीज़ें कर रहे हैं और बहुत बड़ा यूजर बेस होता है इन टूल्स का, ठीक है। तो जिनको फ़ायदा हो रहा है सो हो रहा है, क्योंकि बहुत जो स्मॉल यूज़र्स होते हैं जिनके ज़्यादा कस्टमर नहीं है तो वो एपीआई वगैरह के झमेले में नहीं पड़ते, वो इस टाइप के टूल्स को, जैसे कि लेट से कोई एग्जांपल अगर मैं दूँ, कोई किराना दुकान है जिसके अराउंड ढाई सौ एक्टिव यूज़र्स है जो मंथली बेसिस पे उनसे सामान खरीदते, तो वो उसको उन ढाई सौ लोगों को एंगेज रखने के लिए एक नॉर्मल सा सात आठ सौ रुपये वाला कोई प्लान ले लेता है इन टूल्स का, एंड जो है वो रेगुलर या फिर एक कुछ दिनों के टाइम इंटरवल पे उनको मैसेजेस भेजता रहता है, ऑफर्स भेजता रहता है, राइट। और जैसा कि चौथा कौन मैंने क्या कहा था कि आपका नंबर जो है टोटली ब्लॉक हो सकता है, और हाँ अगर ये ब्लॉक हो जाए तो फिर उसका कोई चांस नहीं होता नंबर जो है अनलॉक करने का, राइट। क्योंकि इसमें WhatsApp अगर आपको पकड़ रहा है कि आप ऐसी कुछ एक्टिविटी कर रहे हैं तो हाँ इसमें फिर कोई चांस नहीं बचता। अब यहाँ पे प्रो प्रोज में बेसिकली मैंने यहाँ पे कुछ टूल्स हैं जिसको मैंने मेंशन किया हुआ, हालांकि मैं इन टूल्स को प्रमोट नहीं कर रहा बिल्कुल भी, बट स्टिल मैंने आपको एक रेफरेंस के लिए आपको बता दिया, क्योंकि ये टूल्स अगर आप गूगल पे भी डायरेक्टली सर्च करेंगे तो ये टॉप रिजल्ट्स में आपको, ऑर्गेनिक रिजल्ट्स में आपको ये टूल्स आपको देखने को मिलते हैं, जैसे कि rocket send dot I O, W A sender, bulk whats sender dot com, ये सारे जो टूल्स हैं आपको सीधा गूगल सर्च पे ही दिख जाते हैं, ठीक है। अब जैसे कि ये है rocket send dot I O, ये क्या करता है बेसिकली आप अपना WhatsApp वेब खोलेंगे और यहाँ पे ये एक्सटेंशन के तौर पे आप इसे इंस्टॉल कर सकते हो और एक्सटेंशन से ही उसे आप ऑपरेट कर पाओगे। सारे आपको जस्ट WhatsApp वेब खोल के रखना पड़ेगा, यहाँ पे आप बल्क एसएमएस डाल पाओगे, आई मीन सारे बल्क में नंबर्स डाल पाओगे, एसएमएस अपना लिख पाओगे एंड सेंड बटन दबा के सीधा इन मैसेजेस को सेंड कर सकते हो। इस इतना सिंपल होता है इन टूल्स को use करना, ज़्यादा कुछ होता नहीं है, जैसे कि मैंने बार बार आपको बता रहा हूँ। अब जैसे कि मैं आपको प्राइसिंग भी दिखा दूँ रॉकेट सेंड डॉट आई ओ की, ये इनकी वेबसाइट है, यहाँ पे आप लॉग इन करके यहाँ से डायरेक्टली आप इनका जो एक्सटेंशन इंस्टॉल कर सकते हो। यहाँ पे आपको फ्री प्लान मिल जाता है जहाँ पे सौ मैसेजेस मंथली, देन अठारह डॉलर में आप जाएंगे तो अनलिमिटेड मैसेजेस आपको मिल जाते हैं। इसी तरीके से आपको मेनू एनुअल प्लान भी है, ये मंथली मंथली प्लान भी है, और ये अठारह डॉलर तो थोड़ा कॉस्टली हो गया, बट स्टिल आपको दूसरे जो टूल है और इससे सस्ते में भी मिल जाएंगे, सात सौ, आठ सौ, हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से। और कॉन्स मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ जो इसके नतीजे हो सकते हैं। बेसिकली अगर आपका जो नंबर पकड़ा गया, ठीक है, WhatsApp अगर उसको डिटेक्ट कर पाता है तो आपको कॉन्स बेसिकली कॉन्सिक्वेंसेस जो है ऑलरेडी पता है। तो ये डिपेंड करता है आपके ऊपर कि ऐसे टूल्स को use करना चाहिए या नहीं। इसमें मैं आपको कोई सजेशन नहीं दे सकता, हालांकि मैंने आपको जो डिटेल्स है, जो आइडिया था किस तरीके से ये टूल काम करते हैं, क्या इनका फ़ायदा होता है, क्या इनका नुकसान होता है, वो सारी चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ, राइट। तो चलिए इस वीडियो को करते हैं यहीं पे रैप अप। नेक्स्ट वीडियो से हम रियल जो WhatsApp मार्केटिंग के टूल है, WhatsApp API, किस तरीके से आप API के लिए अप्लाई कर सकते हैं, देन किस तरीके से आप WhatsApp जो वेरिफिकेशन टिक है वो अप्लाई कर सकते हैं, और इसके अलावा क्या क्या रिक्वायरमेंट्स है WhatsApp API के लिए, वो सारी चीज़ों के बारे में हम अपकमिंग वीडियोस में बात करेंगे। इस वीडियो को करते हैं यहीं पे रैप अप, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो बेहद पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। दोस्तों, अगर आप अपने बिजनेस के लिए प्रोफेशनल Digital Marketing Services चाहते हैं या आप चाहते हैं live practical advance Digital Marketing course with artificial intelligence direct live सीखना, तो आप हमारी वेबसाइट marketingfundas डॉट कॉम पर जा सकते हैं या हमारे दिए हुए नंबरों पे Call या WhatsApp कर सकते हैं। दोस्तों, डिस्क्रिप्शन में मैं महाबंडल कोर्स का लिंक दे रहा हूं जिसके अंदर 60 से भी ज्यादा हाई पेइंग स्किल्स हैं विद सर्टिफिकेशन, उसको भी आप एक्सप्लोर कर सकते हैं और जो भी स्किल आपको सीखनी है सीख सकते हैं। तो दोस्तों, thank you for watching marketing fundas.